एवरीवन, अब 11 is to 11 यानी कि बहुत ही ऑस्पिशियस डे आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, जिसमें आप बहुत सी इच्छाएँ जो अभी तक पूरी नहीं हुई हैं उसे पूरी कर सकते हैं। जी हाँ, बहुत ऑस्पिशियस डे है पूरे साल का। 11 11 कहते हैं manifestation नंबर होता है, वन manifestation नंबर होता है। 11 11 यानी कि इस टाइम पर आप जो चीज मांगते हैं वो जरूर की जरूर पूरी होती है। क्यों ना आज हम शेयर करें सबसे ऑस्पिशियस डे के बारे में, सबसे ऑस्पिशियस कुछ चीजें जो आप करते ही अपनी चीजों को manifest कर सकते हैं, अट्रैक्ट कर सकते हैं, बहुत सारी चीजें। देखिए, बहुत ऐसे आपने काफी सारे डेज के बारे में सुना होगा, एट एट लॉयन गेट बोलते हैं जिसे। अब ये आ गया है 11 11। आप जानते हैं 11 और 11 यानी कि फोर वंस जो होते हैं न्यूमरोलॉजी में सबसे अच्छा नंबर होता है, manifestation नंबर होता है। कहते हैं इस टाइम पर आकर जब भी आपको फोर नंबर फोर इलेवन आपको दिखते हैं, कहते हैं कि ये जो होता है जब भी दिखते हैं कोई विश मांग लिया करो तो आपकी विश जरूर पूरी हो जाएगी। अब साल में ही इलेवन इज टू इलेवन पड़ रहा है, यानी कि 11 November पड़ रहा है, तो क्या हमको कोई विश नहीं मांगनी चाहिए जो कि सो बहुत ही ऑस्पिशियस डे है जहाँ पर आपकी इच्छाएँ पूरी हो सकती है। तो वीडियो में एंड तक जरूर बने रहिएगा, बट उससे पहले ये जान लीजिए मैं कौन, मैं shalinigupta वास्तु कंसल्टेंट। नमस्ते आप सबको मेरा, आशा करती हूँ आप लोग में सब सही होंगे, मजे में होंगे, मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे। मेरी ब्लेसिंग्स आपके साथ है, अभी हँसते रहें और मुस्कुराते रहें। दोस्तों, आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं, मेरे वीडियोस अगर आपको अच्छे लगते हैं तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर कीजिए। साथ ही आज का वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। 11 November ये वीडियो मैं एक दिन पहले डाल देती हूँ, आपको बताने वाली हूँ यहाँ पर आज के दिन यानी कि 11 November को आपको क्या क्या करना है, कौन सी टेक्निक करनी है जिससे आप विश पूरी कर सकते हैं, कौन सी टेक्निक स्टार्ट कर सकते हैं, कौन सी क्या क्या चीजें आप कर सकते हैं। सबसे पहले टेक्निक मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। देखो 11 November का जो महीना होता है ना, यानी कि ये मंथ जो होता है पूरे साल का, तो आप इस टाइम पे ना कुछ नया स्टार्ट कर सकते हैं। यानी कि ट्वेंटी, आप जैसे 2022 का November है, यहाँ पे आप स्टार्ट कर सकते हैं 2023 को बेटर करने के लिए काफी सारी चीजें आज से स्टार्ट कर सकते हैं। यानी कि 11 November से आप ग्रैटिट्यूड जर्नल स्टार्ट कर सकते हैं, आप पिलो manifestation स्टार्ट कर सकते हैं, एक अच्छा सा विजन बोर्ड बना सकते हैं। ये सारी चीजें जो हैं आपकी इच्छाएँ पूरी करती हैं। पूरे दिन में 11 और 11 November को, यानी कि कल आपने पूरे दिन में एक बार मेडिटेशन जरूर करनी है। आप ये मेडिटेशन अपने जॉब के लिए कर सकते हो, love के लिए कर सकते हो, अफर्मेशंस दे सकते हो, अफर्मेशंस क्रिएट कर सकते हो। एटलीस्ट फॉर 5 मिनट्स आपने मेडिटेशन करनी है। आप देखेंगे उस मेडिटेशन में आप कोशिश कीजिएगा, वैसे तो थॉट बिना थॉट के ये मेडिटेशन करें। अगर सपोज आपके पास थॉट आते ही हैं तो आपने पॉजिटिव थॉट्स के साथ मेडिटेशन करना है। बहुत सारी प्रेयर्स हैं यूट्यूब पर, उनको सुनकर आप इसको कर सकते हैं।
क्या होता है ना, जब हम सुनते हैं कोई चीज तो उसके बाद हमने, जैसे हम सबलिमिनल्स में करते हैं, सुनकर कोई चीजों को ध्यान हम लगाते हैं, फोकस करते हैं उन चीजों पर जिसको हम manifest करना चाहते हैं। तो इस तरीके से भी आप manifest कर सकते हैं, इस तरीके से भी आप मेडिटेशन करते हैं। तो पहली चीज है, आज से जो भी आप lawofattraction की टेक्निक फॉलो कर रहे हैं, जो भी आप करना चाहते हैं वो आज से फॉलो जरूर कीजिए। पुराने वाले जो पिलो manifestation है उसको हटा दीजिए, और विजन बोर्ड है तो उसको चेंज करना चाहते हैं या कुछ नया एड ऑन करना चाहते हैं तो वो जरूर कीजिए। नहीं बनाया तो उसे जरूर बना लीजिए। 55 इंटू 5 टेक्निक स्टार्ट कर रहे हैं तो आज से अच्छा दिन नहीं हो सकता। आज का दिन बहुत बेटर है, जरूर कीजिएगा, यानी कि 11 November बहुत बेटर दिन है, आज से स्टार्ट कीजिएगा। सेकेंड, आपको मैंने आपको जैसा बोला मेडिटेशन जरूर करना है। ये म्यूजिक सुनकर भी आप मेडिटेशन कर सकते हैं, नहीं तो बिना म्यूजिक के भी मेडिटेशन कर सकते हैं। बिलीव मी, इतना स्ट्रेस आपका खत्म हो जाएगा, बहुत मजेदार है। थर्ड, आज के दिन अगर आप जो भी अपने क्रिस्टल्स हैं जिनको भी चार्ज करना चाहते हैं, रात के दिन आपने वो सारे क्रिस्टल्स अपने ब्रेसलेट्स एंड ऑल आपने बाहर रात को रख देने हैं, बाहर अपने नाइट में आपने रख देना है। नेक्स्ट डे आप उनको पहन लीजिएगा, क्योंकि बहुत ही अच्छा डे है, ऑस्पिशियस डे है, तो ऐसे ऑस्पिशियस डेज पे आपको अपने क्रिस्टल्स को जरूर की जरूर चार्ज करना चाहिए। चौथी चीज आपको क्या करना है, आपको एक वाटर बनाना है। एक प्लेन जार ले लीजिए, ट्रांसपेरेंट जार ले लीजिए, उसमें पानी भर के अपना बाहर आज 11 November यानी कि 11 November को बाहर रख दीजिएगा रात को। आप उस जार पर अफर्मेशंस लिख सकते हैं, जैसे आप money चाहते हैं तो आप money के लिए अफर्मेशंस लिख सकते हैं, लव मैरिज चाहते हैं लव मैरिज के लिए लिख सकते हैं, हेल्थ अच्छी चाहते हैं हेल्थ के लिए लिख सकते हैं। मल्टीपल अफर्मेशंस आप उस जार के ऊपर लिख सकते हैं और उस जार को आप फुल मून डे वाले दिन आप यूज कर सकते हैं, या फिर ऐसे जितने भी ऑस्पिशियस डे होते हैं उनमें पानी भर के आप जरूर रख दिया करो। नेक्स्ट डे उसको उठाइए, सुबह सुबह मॉर्निंग में आपने उठाया और उसको पूरा दिन पिया। उससे क्या होता है, वो जितनी भी अफर्मेशंस है प्लस वो ऑस्पिशियस डे की जितनी भी वाइब्रेशंस है वो सब आप तक पहुंचती हैं। और ये सारी चीजें ना सबकॉन्शियसली हमारे साथ काम करना शुरू करती हैं जब हम कॉन्शियस होके सबकॉन्शियस माइंड को ये सब कमांड्स देते हैं। ये छोटी-छोटी चीजें हैं जिन्हें आप करना ही करना है। पूरे घर को डीक्लटर जरूर कीजिएगा, उल्टे सीधे सामान जो घर में है वो जो ऐसी यूज के सामान है उनको हटाइएगा। कुछ ऐसी पुरानी चीजें हैं जिन्हें याद कर कर हमें अच्छा नहीं लगता तो उनको भी प्लीज हटा दीजिए। और साथ ही साथ अब बात करने वाली हूँ एक ऐसी manifestation टेक्निक जिसे जरूर कीजिएगा, जिसे हम इलेवन इज टू इलेवन भी बोलते हैं। ये आपने इसके बारे में बहुत ज्यादा सुना होगा, बट अब मैं आपको बता देती हूँ, आपको कोई भी अपनी अफर्मेशंस लिखनी है जो 11 टाइम्स लिखनी है। सपोज आप जॉब चाहते हैं, एक ड्रीम जॉब, थैंक यू मुझे ड्रीम जॉब मिल गई है, थैंक यू मुझे ड्रीम जॉब मिल गई है, इस तरीके से आप अफर्मेशंस क्रिएट कर सकते हैं। अगर आप लव मैरिज करना चाहते हैं तो आप लिखेंगे थैंक यू मेरी पार्टनर के साथ मेरी लव मैरिज हो रही है, थैंक यू मेरी एक्स के साथ लव मैरिज हो रही है। मतलब एक्स मीन्स आपको वहां पे वो पर्टिकुलर आपको उस बंदे या बंदी का नाम लिखना है।
ठीक है? तो ये आपको 11 टाइम्स करना है मतलब यानी कि आपको ये 11 टाइम एक बार सुबह आपने करना है, एक बार आपको शाम को करना है। देखिए, अगर आपको टाइम मिले ना तो सुबह 11 बजे और रात के 11 बजे ज़रूर कीजिएगा। अगर आपको टाइम नहीं मिलता तो आप दो बार भी कर सकते हैं। 11 एक बार सुबह लिख लीजिएगा, एक बार शाम को 11 बार लिख लीजिएगा। यानी कि अपनी अफर्मेशन को आपको 11 टाइम सुबह लिखना है और 11 टाइम शाम को लिखना है। सबसे मोस्ट ऑस्पिशियस जो टाइम होगा वो कल के लिए जो होगा वो 11 बजे सुबह होगा 11 बजे शाम को होगा। अगर आपके पास टाइम नहीं होता है, ऑफ़िस में है या कोई प्रॉब्लम है तो सुबह मॉर्निंग में कभी भी लिख लीजिएगा और शाम को मॉर्निंग में कभी भी लिख लीजिएगा। आज के दिन ये टेक्निक ज़रूर कीजिएगा, बिलीव मी आपको रिज़ल्ट ज़रूर के ज़रूर मिलेंगे। ये जो छोटी छोटी चीज़ें मैंने की बताई हैं आपके साथ, ऑस्पिशियस डे है, ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए tata bye bye, thank you friends.